हेलो दोस्तों, कैसे हो? आप जानते हो को बेहतरीन पक्के अपडेट लेकर आता हूँ। आज जो अपडेट लेकर UP Panchayati Raj की तरफ से लेकर, जिसमें जूनियर इंजीनियर का पोस्ट निकाला गया। अगर आप Diploma/B Tech से पास आउट तो इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हो। इसमें ब्रांच मेंशन किया गया, सिविल से आप आर्किटेक्चर से बी Tech Diploma से पास आउट तो इस वैकेंसी को अप्लाई कर सको कर सकते हो। बहुत नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर ज़्यादा निकाला गया दोस्तों। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर 1875 पोस्ट निकाला गया, जो कि बहुत ज़्यादा पोस्ट है। ये जो वैकेंसी निकाला है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर निकाला गया। अगर आप इस वैकेंसी को अप्लाई करते हो, इसमें आपका सिलेक्शन होता है दो साल का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस यहाँ पर एक्सटेंड कर सकेंगे, ठीक है। यहाँ पर Freshers Eligible है, तो फ्रेशर से आप कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। आज मैं इस वीडियो को वीडियो में पूरा डिटेल बताने वाला इस वैकेंसी के बारे में, तो वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक देखिएगा। अगर मेरे चैनल पर आप नहीं हो तो जाकर चैनल सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, दोस्तों में शेयर कर दो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये जो वैकेंसी निकाला गया है UP Panchayati Raj की तरफ से निकाला गया। यहाँ पर देख पा रहे हैं यूपी राज पंचायती डिपार्टमेंट की तरफ से निकाला गया। इसमें यहाँ पर जो वैकेंसी होने वाला है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होने वाला है। यहाँ पर देख पा रहे हैं वर्क बेसिस पेमेंट मोड है, मतलब जितना काम करेंगे आपको यहाँ पर पेमेंट दिया जाएगा, ठीक है। ये जो वैकेंसी है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है। ये जो उत्तर प्रदेश की तरफ से निकाला गया नोटिफिकेशन, ठीक है। यहाँ पर देख पा रहे हैं ये जो नोटिफिकेशन का जितना डिटेल है यहाँ पर दिया हुआ है। तो चलिए इसको देखते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, वो देख लेते हैं। ये जो वैकेंसी निकाला गया है यहाँ पर देख पर ये जो वैकेंसी निकाला गया है, अगर आप इस वैकेंसी को अप्लाई करना चाहते हो तो बी Tech Diploma से सिविल से पास आउट हो, B Tech Diploma civil से पास आउट हो, आर्किटेक्चर से पास आउट हो, तो आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं जैसे कि बी टेक से आप सिविल या डिप्लोमा सिविल से आर्किटेक्चर से पास आउट तो वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख पा रहे हैं अट्ठारह ईयर से आपको पैंसठ ईयर मैक्सिमम ईयर यहाँ पर दिया गया। अगर अठारह ईयर से पैंसठ ईयर तक आपके बीच में एज है तो आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। अगर आपको आपको अगर इंटरेस्टेड है ये वैकेंसी के लिए, आप इंटरेस्टेड है तो इसको अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर डेट मेंशन किया गया एक जून से इसका स्टार्टिंग डेट है दोस्तों। इसका लास्ट डेट पंद्रह जून रहने वाला था। अगर आप इंटरेस्टेड है इस वैकेंसी के लिए तो आप एक जून से अप्लाई कर सकेंगे। इसका जो लास्ट डेट है पंद्रह जून होने वाला है, ठीक है। अप्लाई करने के लिए इसका क्या करना होगा, ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाना। यहाँ पर जैसे कि मेंशन किया गया है इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए आपको इस मतलब इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके उसको अप्लाई कर लेना होगा, ठीक है। अप्लाई करने के लिए आपको सिविल होना चाहिए, आर्किटेक्चर से पास आउट है, सिविल से पास आउट है, Diploma B A B Tech, तो आप इसको वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरे ब्रांच से यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकेंगे, ठीक है। जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो यहाँ पर देख पा रहे हैं अगर यहाँ पर आपका फोर्टी मार्क्स हो रहते हैं तो आपको वन मार्क्स यहाँ पर देख पा रहे हैं इंक्रीमेंट अवार्ड दिया जाएगा। यहाँ पर टू मार्क्स है तो टू मार्क्स यहाँ पर अवार्ड दिया जाएगा। यहाँ पर बहुत सारा क्वालिफी मतलब सिलेक्शन करने के लिए यहाँ पर बहुत सारा दिया गया है। अगर क्वालिफिकेशन मार्क्स यहाँ पर बीस मार्क्स देखिए आर्किटेक्चर से है तो आपको बीस मार्क्स यहाँ पर दिया जाएगा, सिविल से पास और दस मार्क्स यहाँ पर दिए जाएंगे।
दिए जाएंगे, ठीक है। और एक्सपीरियंस है, अगर एक ईयर, एक ईयर का एक्सपीरियंस है तो आपको एक भी मार्क्स नहीं दिए जाएंगे। दो ईयर का एक्सपीरियंस तो टेन मार्क्स दिए जाएंगे। थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तो आपको बीस मार्क्स दिए जाएंगे। ये जो एक्सपीरियंस है आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आप कहीं भी जॉब किए हो तो उसके इससे रिलेटेड, ये फील्ड के रिलेटेड आप कहीं भी जॉब किए हैं तो आपको यहाँ पर मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। अगर फुल टाइम आप गवर्नमेंट में है, अदर सेक्टर में है, प्राइवेट सेक्टर में, तो आपको यहाँ पर आप एलिजिबल नहीं है, आप इस वैकेंसी को अप्लाई नहीं कर सकेंगे, ठीक है। आप इससे रिलेटेड कहीं भी आप जॉब किए हैं तो आपके पास इतना का एक्सपीरियंस होगा तो आप इसको यहाँ पर देख पा रहे हैं सिलेक्शन प्रोसेस में आपको यहाँ पर मार्क्स दिए जाएंगे। यह है सिलेक्शन प्रोसेस का तरीका, ठीक है। जिसका नंबर ऑफ टोटल यहाँ पर देख पा रहे हैं मार्क्स होने वाला सिलेक्शन मार्क्स सौ मार्क्स में आपको जितने ही मार्क्स बनेंगे मेरिट के हिसाब से उसके आपको सिलेक्शन किए जाएंगे। यहाँ बस यहाँ पे एग्जाम फ़ी देखे दोस्तों, यहाँ पर अप्लाई करने का एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर कोई फ़ी नहीं है, तो आप अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। एक जून से पंद्रह जून तक इसका स्टार्ट लास्ट डेट है, तो आप अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों, अगर यहाँ पर आपका सिलेक्शन होता है तो यहाँ पर दो साल का और एक्सटेंड हो जाएंगे। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस यहाँ पे जॉब लगने वाला है, इसमें आप दो साल एक्सटेंड हो सकते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब। तो आप अगर इंटरेस्टेड तो ये वैकेंसी को अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। और इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए आपको बी बी टेक डिप्लोमा से सिविल से आप पास आउट हो आर्किटेक्चर, तो इस वैकेंसी को अप्लाई जरूर कीजिएगा, ठीक है। काहे कि अभी आप अब बैठे हुए तो इस वैकेंसी को जरूर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। अगर मेरे चैनल पर आप नहीं हो तो जाकर सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दोस्तों में शेयर करें ताकि उन लोगों को इस नोटिफिकेशन के बारे में पता चलता। फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ। Thank you for watching.